आज की वीडियो बहुत ही खास है ये एक रिक्वेस्टेट वीडियो है बहुत सी लड़कियों के चहरे पर जाईयां होती है अगर आपके फेस पर इस तरह के बहुत ही सिवेर किसम की चाईयां है फ्रेकल्स है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही जादा बेस्ट है इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा आग जो मैं क्रीम का रिवियू देने जारी हूँ ये एक मेडिकेटिट क्रीम है जो के स्पेशली चाईयों के लिए है अगर आपके फेस पर फेकल्स है तो इसके लिए ये है और इसका इस्तमाल करने का तरीका बताऊंगी आपको और कम्प्लीट डिटेल बताऊंगी कि आपको ये किस तरह से यूज़ करना है और कितने टाइम तक आपकी जाईयां बिल्कुल खत्म हो जाएंगी तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया काईली में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हर आने वली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके आई ये स्टार्ट करते हैं मेरे पास जो क्रीम है इसका नाम है हाइडर क्रीम प्लास ये चाहियों के लिए स्पेशली बनाई गई है अगर आपके फेस पर किसी किसम की भी चाहिया है अगर वो डार्क है ये लाइट है तो ये क्रीम उसके लिए बनाई गई है ये 15 ग्राम में क्रीम आती है जो के 100 रुपीज में है जो के बहुत जादा इसकी प्राइस नहीं है लेकिन ये किस तरह से वर्ड करती है मैं आपको ये रिकमेंट करूंगी कि आप इसको नाई टाइम में यूज क्या करें जब भी आप फर्स टाइम इसको यूज करेंगे तो आपने इसको अपने चाहियों पे सिर्फ 15 मिनट के लिए लगाना है और जब आप next day use करेंगे तो आपने 30 minutes इसको लगा लेना है और इसके बाद wash करना है इसी तरह से third day आपने 2 घंटे के लिए लगाना है और इसके बाद 3 या 4 दिनों के बाद आपने इसको पूरी रात के लिए लगाए रखना है आप इसकी पैकिंग खोल कर देखेंगे तो इसमें आपको 15 ग्राम की क्रीम मी लेगी और साथ में ही एक पर्ची जिस पे complete detail लिखी होगी इसको आपने अपने तरीके से हरगे यूज यूज नहीं करना जो तरीका मैंने आपको बताया है पहले दूसरे और तीसरे दिन बिल्कुल थोड़े थोड़े टाइम के लिए यूज करना है और उसके बाद आपने इसका duration बढ़ा देना है पूरी रात लगाकर आपने सुब लगाने के बाद आपने आग के पास या किसी भी हीट के पास आपने नहीं जाना और दिन के टाइम आप इसको बिल्कुल नहीं रगा सकते क्योंकि इससे आपके फेस का रेड्निस जो है वो बढ़ जाएगी और आपको इरिटेशन शुरू हो सकती है यह क्रीम यूज करने स आपके फेस रेड हो सकता है जहां पर आपने इस क्रीम को अपलाई किया हुआ है तो उस रेड़निस को कम करने के लिए आप डेली अपने फेस को मॉल्चराइज किया करें और या तो आप किसी मॉल्चराइजिंग क्रीम के साथ इसको मिक्स करके एफेक्टेड अरिया पर लग अगर ये क्रीम यूज़ करने से आपको बहुत इरिटेशन होती है या आपकी स्किन जादा रेड हो जाती है तो आप इस क्रीम को मौशराइजिंग जो है क्रीम में मिक्स करके जरूर लगाएं या क्रीम लगाने के बाद आप दिन के टाइम अपने फेस को अच्छे से मौशराइज किया करें ये सबसे एहम पार्ट है इस क्रीम को लगाने के साथ आपने मौशराइजिंग जरूर करनी है मेरे बताएगे हुए तरीके से अगर आप इस क्रीम को यूज करेंगे हाइडर कुइन प्लस को तो आपको बहुत जादा अच्छा रिजल्ट मिलेगे और आप चाहियों से बिलकुल निजात हासल कर सकेंगे और मैं आपको ये रिकमेंट करूंगी कि आप ये जो है क्रीम लगाते हुए आप साथ साथ में अगर विटमिन सी की टैबलिट्स लें यानि कैल्सी का जो साशे होता है पानी मिक्स करके पीते हैं तो आपको और जादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा और बहुत ही जल्दी आप जस्ट 100 रूपीज है तो अगर आप ट्राइ करना चाते तो जरूर इसको ट्राइ करें ये मैं अपनी एक फ्रेंट पर ट्राइ कर चुकि जिसको बहुत अच्छा रिजल्ट मिले है तो आपको सबसे पहले अच्छा रिजल्ट पाने के लिए आपको जो है सबर करना बहुत जड़ा जरूरी होगा थोड़ा से सबर कीजिए इन्शालला की प्राबलम खत्म हो जाएगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो काइनली लाइक जरूर कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए में चैनल को अलाहाफ़ागा